हेलो फ्रेंड्स, Denil Classes में आपका स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान के प्रमुख साहित्यकार, उनकी रचनाएं, अब जितनी भी रचनाएं हुई हैं जो मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं, बार बार एग्जाम में पूछी जा रही हैं, वो मैं आपको बताने वाला हूं। अभी आपने देखा होगा जितनी भी पिछली प्रतियोगिता हुई हैं उन सभी में इनसे संबंधित प्रश्न पूछे गए हैं। लगभग एक प्रश्न तो सीधा सीधा यहाँ से आता है। अब जो इम्पोर्टेंट रचनाएं हैं, जिन जिन ने रचनाएं की हैं, उन सब के बारे में हम देख के चलेंगे। अच्छे से देखना, जो जो बताऊं, एक्स्ट्रा फैक्ट जो बताऊं उसको ध्यान से करके चलना। एक्स्ट्रा फैक्ट से काफ़ी प्रश्न एग्जाम में बनते हैं। अगर आपको इनकी इनका टेस्ट लगाना है, टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है, तो Denil Classes की ऐप आप डाउनलोड करें। वहां पर आपको संपूर्ण राजस्थान G.K की टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। अभी उस पर 50% ऑफ चल रहा है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही आप ग्राम सेवक टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहां से आप टेस्ट दे सकते हैं। आपके ग्राम सेवक के सिलेबस के अनुसार आपका टेस्ट तैयार किया गया है, तो आप वहां पे टेस्ट दे सकते हैं। इसकी पीडीएफ मैं आपको Denil Classes के टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध करवा दूंगा, वहां इसकी आपको पीडीएफ भी मिल जाएगी। पीडीएफ आपको जब वीडियो बनेगा उसके नेक्स्ट डे मिलेगी, तो वहां से आपको इसकी पीडीएफ भी मिल जाएगी और अच्छे से आप वहां पे इसको देख सकते हैं। जो जो बताऊं अच्छे से देख के चलना, आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं में सीधे सीधे आपके यहाँ पे प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला है कि कुवलयमाला, कुवलयमाला किसकी रचना है? बार बार रिपीटेड है, बार बार पूछा गया है। तो कुवलयमाला उद्योतन सूरी की रचना है। अब ये तो आसान सा प्रश्न हो गया कि कुवलयमाला उद्योतन सूरी की रचना है। इसको थोड़ा सा लेवल का कैसे बनाया जाएगा? उद्योतन सूरी किसके दरबारी कवि थे? किसके थे? प्रतिहार शासक वत्सराज के दरबारी कवि थे। जालोर के प्रतिहार शासक वत्सराज के दरबारी कवि थे उद्योतन सूरी। उन्होंने कुवलयमाला लिखी थी। अब इसी को थोड़ा और लेवल का कैसे बनाया जाएगा? वत्स वत्सराज के समय में एक दरबारी कवि और थे जिनका नाम था जिनसेन। जिनसेन ने हरिवंश पुराण की रचना की थी। और इसी तरह आपका पेपर लेवल का हो जाता है। सीधा सीधा पूछेगा तो कुवलयमाला किसकी रचना है? उद्योतन सूरी की है। उद्योतन सूरी किसके दरबारी थे? वत्सराज के दरबारी थे। वत्सराज के एक और दरबारी कवि थे, क्या नाम था? जिनसेन। और जिनसेन ने किसकी रचना की थी? हरिवंश पुराण की रचना की थी। सारी चीजें आप ध्यान रखो, एग्जाम में कहीं से भी आए आपका सही होना चाहिए, आप अटकने नहीं चाहिए। नंबर लाने हैं, अच्छे नंबर लाने हैं, सिलेक्शन लेना है। अच्छी चीज़ें पढ़ोगे, ढंग से पढ़ोगे तो ही सिलेक्शन होगा। थोड़ा ऊपर ऊपर से पढ़ने से सिलेक्शन नहीं होगा। डिटेल से पढ़ के चलेंगे, सारी चीज़ें हम करके चलेंगे।
अगला है रणमल छंद। रणमल छंद किसकी रचना है? रणमल छंद श्रीधर व्यास की रचना है। श्रीधर व्यास ने रणमल छंद लिखा था। ईडर के राजा हैं रणमल, इनके ये समकालीन थे। इन्होंने श्रीधर व्यास की रचना की थी। इनकी एक और रचना है, वो इम्पोर्टेंट है, वो भी ध्यान रखना है। उसे हम बोलते हैं दुर्गा सप्तशती। दुर्गा सप्तशती भी इन्हीं की रचना है, ये भी आपको ध्यान रखना है। रणमल छंद की बात करें तो एक सत्तर छंद का वीर काव्य है, ये भी थोड़ा सा ध्यान रख लेना। तो रणमल छंद किसकी रचना है? श्रीधर व्यास की रचना है। अन्य रचना कौन सी है इनकी? दुर्गा सप्तशती है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। एक महाराणा कुंभा भी बार बार एग्जाम में पूछा जाता है, बार बार रिपीटेड है, तो महाराणा कुंभा भी आप ध्यान रखना। इनकी भी काफ़ी रचनाएं हैं जो आपको ध्यान रखनी है। महाराणा कुंभा भी एग्जाम की दृष्टिकोण से देखा जाए तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। महाराणा कुंभा की रचनाओं की हम बात करें तो संगीत राज है हमारे पास, संगीत मीमांसा है, संगीत रत्नाकर है और सूड प्रबंध है। संगीत रात, संगीत मीमांसा, संगीत रत्नाकर और सूड प्रबंध इनकी रचनाएं हैं। मेवाड़ी भाषा में इन्होंने ये ग्रंथ लिखे थे। संगीत राज के बारे में पूछा गया था कि संगीत राज कितने भागों में विभक्त है, तो संगीत राज पांच भागों में विभक्त है। ध्यान रखना, एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। संगीत राज पांच भागों में विभक्त है। पाठ्य रत्न कोश, वाद्य रत्न कोश, गीत रत्न कोश, रस रत्न कोश और नृत्य रत्न कोश, सारे ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है। और हम थोड़ी महाराणा कुंभा की बात करें तो इन्होंने जयदेव की पुस्तक गीत गोविंद पर रसिक प्रिया नामक टीका भी लिखी थी। जयदेव की पुस्तक है गीत गोविंद, उस पर इन्होंने रसिक प्रिया नामक टीका भी लिखी थी। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है, एग्जाम में पूछा गया था। एक इनके दरबारी थे कान्हा व्यास। कान्हा व्यास ने एकलिंग महात्म्य की रचना की थी। कान्हा व्यास ने एकलिंग महात्म्य की रचना की थी। एकलिंग महात्म्य का प्रथम भाग राजवर्णन नाम से महाराणा कुंभा ने लिखा था। इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। एकलिंग महात्म्य का प्रथम भाग राजवर्णन नाम से महाराणा कुंभा ने लिखा था। अच्छा, महाराणा कुंभा की अन्य रचनाएं आपसे पूछ ले तो चंडी शतक और कामराज रतिसार भी इन्हीं की रचनाएं हैं। चंडी शतक है और कामराज रतिसार, ये भी महाराणा कुंभा की ही रचनाएं हैं। महाराणा कुंभा की रचनाएं काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम में बहुत बार पूछी गई हैं, छोड़ना नहीं है, सारी ध्यान रखनी है। ऐसे मत सोचना ये छोड़ देता हूँ वो छोड़ दो, छोड़ना कुछ भी नहीं है, सारी याद करनी है, सारी अच्छे से करनी है। अगला है राव जैतसी छंद। राव जैतसी छंद किसने लिखा था? राव जैतसी छंद बीठू सूजा ने लिखी है। बीठू सूजा ने लिखी है राव जैतसी छंद, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। बीकानेर के शासक हैं राव बीका और लूणकरण थे, इनके समकालीन थे, तो इसके इनके बारे में भी ध्यान रखना है। इन्होंने बाबर के पुत्र कामरान और राव जैतसी के मध्य हुए युद्ध का वर्णन किया है, ये भी ध्यान रखना। राव जैतसी छंद बीठू सूजा की है।
अगला है सागरमल गोपा। सागरमल गोपा अभी हाल ही एग्जाम में पूछा गया था। कहाँ के हैं? जैसलमेर के हैं। जैसलमेर के सच्चे देशभक्त हैं, सच्चे क्रांतिकारी जैसलमेर के, जिन्हें जेल में जिंदा जला दिया जाता है। जेलर गुमान सिंह इन्हें जेल में जिंदा जला देते हैं। इनकी तीन पुस्तकें हैं जो बार बार पूछी जाती हैं। जैसलमेर का गुंडाराज, आज़ादी के दीवाने, रघुनाथ सिंह का मुकदमा। जैसलमेर का गुंडाराज, आज़ादी के दीवाने और रघुनाथ सिंह का मुकदमा, तीन रचनाएं हैं, बार बार रिपीट होती हैं। जब इनको जेल में जिंदा जला दिया गया था तो एक जांच भी आयोग भी बैठाया गया था, उसे हम बोलते हैं गोपाल स्वरूप पाठक आयोग। गोपाल स्वरूप पाठक आयोग उसको बोला जाता है। ध्यान रख लेना, एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला है राजियरा सोरठा। राजियरा सोरठा किसने लिखा था? कृपाराम खिड़िया ने लिखा था। कृपाराम खिड़िया ने लिखा था राजियरा सोरठा। ये जो राजिया था इनका नौकर था, उसी के ऊपर इन्होंने लिखा था, कृपाराम खिड़िया ने लिखा था। ये सीकर के शासक हैं लक्ष्मण सिंह, राव लक्ष्मण सिंह के दरबारी थे। कृपाराम खिड़िया लक्ष्मण सिंह के दरबारी थे। किसके दरबारी थे ये भी ध्यान रखना है, यहाँ से भी प्रश्न बन जाते हैं। थोड़ा सा पेपर लेवल का करना होता तो यहाँ से प्रश्न बना देते हैं। अब हमको छोड़ना क्यों है, छोड़ना नहीं है, करके चलना साथ ही। मंडन, मंडन का आपने काफ़ी नाम सुना होगा। महाराणा कुंभा के दरबारी मंडन। कुंभलगढ़ दुर्ग के प्रमुख शिल्पी कौन था? मंडन ही कुंभलगढ़ दुर्ग का प्रमुख शिल्पी था, यह आपने पहले भी पढ़ा होगा। इनकी काफ़ी रचनाएं हैं, जैसे प्रसाद मंडन, रूप मंडन, राजवल्लभ मंडन, वास्तुसार, वास्तु मंडन, देवमूर्ति प्रकरण, काफ़ी रचनाएं हैं। किसकी हैं? मंडन की रचनाएं हैं, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। एक मंडन के भाई थे नाथा, नाथा ने वास्तु मंजरी लिखी थी। ये एग्जाम में पूछा गया था कि मंडन के भाई नाथा, नाथा की कौन सी रचना है? वास्तु मंजरी नाथा की रचना है। एक मंडन के पुत्र रहे हैं गोविंद। गोविंद की तीन रचनाएं काफ़ी बार रिपीटेड है, काफ़ी बार पूछी गई हैं। गोविंदा से आप ध्यान रख लेना, गोविंदा है, गोविंदा के दरबार में दीपिका आ जाती है तो उसका उद्धार हो जाता है। द्वार में कौन आ जाती है? दीपिका, तो द्वार दीपिका उद्धार हो जाता है, उद्धार निधि, और दीपिका कलाएं दिखाती है, कला निधि। तो उद्धार धोरणी, द्वार दीपिका और कला निधि किसकी रचनाएं हैं? इनके पुत्र गोविंद की रचनाएं हैं। उद्धार धोरणी, द्वार दीपिका, कला निधि, तीनों रचनाएं किसकी हैं? गोविंद की रचनाएं हैं। नाथा की वास्तु मंजरी है।
अगला है पृथ्वीराज रासो। पृथ्वीराज रासो किसने लिखी थी? पृथ्वीराज रासो चंद्रबरदाई ने लिखी थी। चंद्रबरदाई की रचना है पृथ्वीराज रासो। इसको पूरा किसने किया था, कंप्लीट किसने किया था? इंपॉर्टेंट प्रश्न यही है। पृथ्वीराज रासो चंद्रबरदाई ने लिखी थी, इसको पूरा इसके पुत्र जलहण ने किया था। जलहण ने इसको पूरा किया था, कंप्लीट किया था। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। अगला है पृथ्वीराज विजय। पृथ्वीराज विजय किसने लिखी थी? पृथ्वीराज विजय जयानक भट्ट ने लिखी थी। जयानक भट्ट की रचना है पृथ्वीराज विजय। बीकानेर रा राठौरारी ख्यात, बीकानेर रा राठौरारी ख्यात किसकी रचना है? दयाल दास की रचना है। सीधा सीधा पूछा जाएगा, बीकानेर रा राठौरारी ख्यात किसकी रचना है? दयाल दास की रचना है। हमीर रासो किसकी रचना है? हमीर रासो किसने लिखी थी? जोधराज ने लिखी थी। इसमें एक नाम और आता है साथ साथ, वो आता है सारंगधर का। तो हमीर रासो जोधराज व सारंगधर ने लिखी थी, दोनों का नाम ध्यान रखना। हमीर रासो जोधराज व सारंगधर ने लिखी थी। खुमान रासो किसने लिखी थी? खुमान रासो किसने लिखी थी? दलपत विजय ने खुमान रासो लिखी थी। दलपत विजय ने खुमान रासो लिखी थी। बप्पा रावल की बात करें तो बप्पा रावल से लेकर राज सिंह के शासकों का इसमें वर्णन किया गया है। पिंगल भाषा में ये लिखी गई है। खुमान रासो दलपत विजय ने लिखी थी, ध्यान रखना है। ढोला मारूरा दूहा, ढोला मारूरा दूहा काफी बार हम चर्चा कर चुके हैं। कवि कल्लोल, कवि कल्लोल ने लिखी है ढोला मारूरा दूहा। अब कुछ लोग क्या करते हैं, जैसे मैं तीस बता रहा हूँ, तीस में से पंद्रह पंद्रह इंपॉर्टेंट देख लेते हैं, पंद्रह छोड़ देते हैं। आपको क्या पता इंपॉर्टेंट है या नहीं है। अब जो मैं करवा रहा हूँ तो सारी इंपॉर्टेंट है, सारी देख के चलनी है, अपना दिमाग मत लगाना। तीस के तीस याद करके जाना, उनतीस भी याद करोगे एक छोड़ दोगे, वही एग्जाम में पूछ लिया तो क्या करोगे? छोड़ना नहीं है, बेसिक है ये तो, मान लो ये तो आपको याद करना ही करना है। गज गुण रूपक किसकी है? गज गुण रूपक किसकी है? केशवदास गार्डन की है। गज गुण रूपक केशवदास गार्डन की है, इंपोर्टेंट है, ध्यान रखना है। सूरज प्रकाश किसकी है? सूरज प्रकाश करनीदान। सूरज प्रकाश किसने लिखी थी? करनीदान। जोधपुर के शासक हैं अभय सिंह। अभय सिंह के समय की घटना है। अभय सिंह के समय खेजड़ली आंदोलन भी हुआ था। जोधपुर का खेजड़ली आंदोलन भी अभय सिंह के समय की घटना है। तो सूरज प्रकाश करनीदान ने लिखा था। पद्मावत, पद्मावत किसने लिखा? पद्मावत के लेखक हैं मलिक मोहम्मद जायसी। पद्मावत के लेखक कौन है? मलिक मोहम्मद जायसी हैं। इंपोर्टेंट है, ध्यान रखना। लिखी कब थी? 1540 में लिखी थी, शेरशाह सूरी के समय लिखी थी। शेरशाह सूरी के समय 1540 में पद्मावत मलिक मोहम्मद जायसी ने लिखी थी। घटना कब की है? 1303 ईस्वी की है। अब आप सोच के देखो, 1303 की घटना को कोई 1540 में लिख रहा है तो कितनी इस बात में सच्चाई हो सकती है, खुद आप सोच के देखना।
अगला है हमीर महाकाव्य। हमीर महाकाव्य ये भी काफ़ी बार रिपीट है। हमीर महाकाव्य नयन चंद्र सूरी की है। हमीर महाकाव्य नयन चंद्र सूरी की है। वेली किशन रुक्मणी री, वेली किशन रुक्मणी री किसने लिखी थी? बीकानेर के पृथ्वीराज राठौड़ ने लिखी थी, डिंगल भाषा में लिखी थी। वेली किशन रुक्मणी री, वेली किशन रुक्मणी री को दुरसा आड़ा ने पांचवा वेद व उन्नीसवां पुराण कहा है। वेली किशन रुक्मणी री को दुरसा आड़ा ने पांचवा वेद व उन्नीसवां पुराण कहा है, ये भी आप ध्यान रखना। अगला है कान्हड़ देव प्रबंध। कान्हड़ देव प्रबंध इतनी बार एग्जाम में पूछी जा चुकी है, मोस्ट रिपीटेड है। कान्हड़ देव प्रबंध किसकी रचना है? कवि पद्मनाभ की रचना है। कवि पद्मनाभ की रचना है कान्हड़ देव प्रबंध। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। एक है राजरूपक। राजरूपक किसने लिखी थी? वीर भाण ने लिखी थी। वीर भाण ने लिखी थी राजरूपक। अब ये राजरूपक उस समय की घटना है जब हम राजस्थान की बात करते हैं, जहाँ राजस्थान शब्द मिला था, तो यहाँ पे राजरूपक का भी नाम आता है, ये भी आपको ध्यान रखना है। एक हमने बात की थी कि राजस्थान शब्द का प्राचीनतम प्रयोग राजस्थान या द्वितीय नाम से उल्लेख बसंतगढ़ शिलालेख सिरोही में मिलता है। ये हमने पहले बात की थी, बसंतगढ़ शिलालेख सिरोही में मिलता है। खीमल माता के मंदिर से के पास से ही मिला था। बसंतगढ़ शिलालेख खीमल माता मंदिर के पास से मिला था, उसमें भी राजस्थान शब्द का प्रयोग हुआ था। तो वीरभान की राजरूपक है, इसमें भी राजस्थान शब्द का प्रयोग हुआ है, इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब आपको कवि चंद्रशेखर की दो रचनाएं याद रखनी है, दोनों इंपॉर्टेंट है, कुछ भी आपसे पूछ सकता है। हमीर हट व सुरजन चरित्र किसकी रचना है? कवि चंद्रशेखर की रचना है। हमीर हट भी ध्यान रखनी है और सुरजन चरित्र भी ध्यान रखनी है। कवि चंद्रशेखर की दोनों रचनाएं, दोनों आपको ध्यान रखनी है। ब्रजनिधि ग्रंथावली, ब्रजनिधि ग्रंथावली किसकी है? जयपुर के सवाई प्रताप सिंह। जयपुर के सवाई प्रताप सिंह ब्रजनिधि नाम से काव्य रचनाएं करते थे। ये सवाई प्रताप, प्रताप सिंह वही हैं जिन्होंने हवा महल का निर्माण करवाया था, जो पांच मंजिला है, जिसका निर्माण इन्होंने खेतड़ी महल को देखकर करवाया था। खेतड़ी महल झुंझुनू, उसे देखकर हवा महल का निर्माण करवाया था। पांच मंजिला है, जिसके वास्तुकार लालचंद हैं। सवाई प्रताप सिंह की बात करें तो इन्होंने जल महल का निर्माण कार्य पूर्ण करवाया था। जल महल का निर्माण कार्य सवाई जयसिंह ने शुरू करवाया था, इसको पूर्ण सवाई प्रताप सिंह ने करवाया था, इसलिए प्रताप सिंह इंपोर्टेंट हो जाते हैं। काफ़ी घटनाएं हैं, आपको ध्यान रखनी है।
बिसलदेव रासो किसकी रचना है? बिसलदेव रासो नरपति नालय की रचना है। बिसलदेव रासो नरपति नालय की रचना है, आपको ध्यान रखनी है। विग्रहराज चतुर्थ के बारे में आपने सुना होगा, इन्होंने खुद संस्कृत भाषा में हरिकेली नाटक की रचना की थी। विग्रहराज चतुर्थ ने संस्कृत भाषा में हरिकेली नाटक की रचना की थी, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको ध्यान रखना है। इन्हीं के बारे में इसमें बताया गया है विग्रहराज चतुर्थ और इनकी रानी राजमत राजमती, उनकी प्रेम गाथा का वर्णन किया गया है। बिसलदेव रासो किसकी है? नरपति नाले की रचना है। वंश भास्कर किसकी रचना है? मोस्ट रिपीटेड है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। वंश भास्कर सूर्यमल मिश्रण की रचना है। बूंदी के महाराव राम सिंह के दरबारी कवि सूर्यमल मिश्रण, जिन्होंने वंश भास्कर की रचना की, इसको पूरा इनके दत्तक पुत्र मुरारीदान ने करवाया था। वंश भास्कर के अलावा इन्होंने वीर सतसई लिखी है, छंद मयूख लिखी है, बलवंत विलास लिखी है, धातु रूपावली लिखी है और राम रन जाट लिखी है। सारी आपको ध्यान रखनी है, सारी इंपोर्टेंट है, कुछ भी नहीं छोड़ना है। वीर विनोद, वीर विनोद के लेखक कौन है? वीर विनोद के लेखक कवि श्यामलदास हैं, मेवाड़ के श्यामलदास। वीर विनोद इन्होंने लिखी है। वीर विनोद के लेखक कवि श्यामलदास हैं, आपको ध्यान रखना है। सज्जन सिंह के दरबारी कवि थे, महाराणा सज्जन सिंह हैं, उनके दरबारी कवि थे, इंपोर्टेंट है, ध्यान रखना है। ये सज्जन सिंह वही हैं जिन्होंने बाण माता मंदिर का जीर्णोद्धार करवाया था। बाण माता का मंदिर जो मेवाड़ में स्थित है, उसका जीर्णोद्धार करवाया था। बप्पा रावल बाण माता की मूर्ति गुजरात से लेकर आते हैं और सातवीं सदी में बाण माता मंदिर का निर्माण करवाया जाता है। जब ये मूर्ति खंडित हो जाती है, इसको तोड़ दिया जाता है, तो अठारहवीं सदी में सज्जन सिंह इसका जीर्णोद्धार करवाते हैं। प्रश्न पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है। अगला है चेतावनीरा चुंगटिया किसकी रचना है? चेतावनीरा चुंगटिया किसकी रचना है? केसरी सिंह बारहठ, जिनके तेरह सोरठे, जिन्हें चेतावनीरा चुंगटिया नाम से जाना जाता है, काफी इंपोर्टेंट है। मेवाड़ के महाराणा फतेह सिंह दिल्ली दरबार में जाने से रोकते हैं, तेरह सोरठे लिखते हैं, जिन्हें चेतावनीरा चुंगटिया नाम से जाना जाता है। Annals and Antiquities of Rajasthan, Annals and Antiquities of Rajasthan किसकी रचना है? कर्नल जेम्स टोड, जिन्हें हम राजस्थान के इतिहास का पिता कहते हैं, उनकी रचना है Annals and Antiquities of Rajasthan. Central and Western Rajput state of India इन्हीं की रचना है। The Travels in Western India इन्हीं की रचना है। गुरु शिखर को इन्होंने संतों का शिखर कहा है। गुरु शिखर ऊंचाई 1722, राजस्थान की सबसे ऊंची जो चोटी है, सारी डिटेल ध्यान रखनी है। हल्दी घाटी के युद्ध को इन्होंने मेवाड़ की थर्मोपली कहा है। दिवेर के युद्ध को मेवाड़ का मैराथन कहा है। तो सब कुछ ध्यान रखना है, कर्नल जेम्स टोड हमारे लिए इंपॉर्टेंट है।
पाथल और पीथल किसकी रचना है? पाथल और पीथल किसकी रचना है? कन्हैयालाल सेठिया की रचना है पाथल और पीथल। कन्हैयालाल सेठिया कहाँ के हैं? सुजानगढ़ चूरू के हैं। पाथल और पीथल लिखी थी, मिंजर लिखी थी, लीलटांस लिखी थी, अरे घासरी रोटी लिखी थी, धरती धोरारी भी लिखी थी। पाथल और पीथल, लीलटांस, मिंझर, अरे घासरी रोटी, धरती धोरारी, सारी रचनाएं कन्हैयालाल सेठिया की कहाँ के हैं? सुजानगढ़ चूरू के हैं। एक है मेघराज मुकुल, आपने सुना होगा मेघराज मुकुल की रचना है सेनानी। चूड़ावत मांगे सेनानी, सर काट दे दियो छतरानी। तो मेघराज मुकुल की है सेनानी। सेनानी सबको पता होगा, सबको ध्यान होगा, क्योंकि सेनानी तो मोस्ट रिपीटेड है। अब इन्हीं में थोड़ा लेवल का प्रश्न बनाया जाएगा तो आपसे पूछेगा कि कोडमदे किसकी रचना है? कोडमदे किसकी रचना है? 90% इस आंसर में फंसेंगे, इसका आंसर नहीं दे पाएंगे। कोडमदे किसकी रचना है? मेघराज मुकुल की ही रचना है कोडमदे। अब आगे से कोडमदे भी ध्यान रखनी है और सेनानी भी ध्यान रखनी है, दोनों ध्यान रखनी है। जब भी मेघराज मुकुल का नाम आए आपको बोलना है सेनानी और कोडमदे, दोनों इन्हीं की रचनाएं हैं। अब इस वीडियो को एक बार पूरा वापस रिपीट कर लेना, वापस रिवाइज कर लेना, अच्छे से सारी सब कुछ याद कर लेना। पीडीएफ Denil Classes के टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, वहां से आप इसको पीडीएफ को भी देख लेना, वहां से और अच्छे से कर लेना। इसके साथ साथ आप अगर टेस्ट सीरीज़ खरीदना चाहें तो Denil Classes की ऐप पर जाकर टेस्ट सीरीज़ आप खरीद सकते हैं। आपके ग्राम सेवक की टेस्ट सीरीज़ 50% ऑफ में मिल जाएगी, बाकी टेस्ट सीरीज़ भी अभी आपको 50% ऑफ में मिल जाएंगी। वीडियो अपने फ्रेंड्स में जितना हो सके आप शेयर करें, वीडियो लाइक करें। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके रखें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि कोई भी न्यू अपडेट आए आपको तुरंत मिल जाए, जो आपके एग्जाम की दृष्टिकोण से इंपॉर्टेंट होगी। धन्यवाद।